आत्माओं का खेल गाव की प्राचीन गुफा राजस्थान के एक गाव में एक पुरानी गुफा थी, जिसके बारे में कहा जाता था कि वहां आत्माओं का वास है गाव वाले कहते थे कि जो भी गुफा के अंदर जाता है, वो कभी वापस नहीं आता गुफा के बारे में कई दरावनी कहानिया प्रचलित थी, लेकिन किसी ने भी उसकी सच्चाई जानने की हिम्मत नहीं की राज का साहस, राज, गाव का एक युवा और निदर लड़का, इन कहानियों पर विश्वास नहीं करता था उसे रहस्यमई जगहों की सच्चाई जानने का शौक था, उसने ठान लिया कि वह गुफा के रहस्य का पता लगाएगा और गाव वालों को सच्चाई बताएगा एक दिन, राज ने अपने दोस्तों के साथ गुफा की ओर जाने का फैसला किया गुफा का पहला आनुभव, सूरज धलने से पहले राज और उसके दोस्त गुफा के मुहाने पर पहुँचे गुफा का वातावरन अजीव और डरावना था, राज ने अपने दोस्तों को हिम्मत बंधाये और गुफा के अंदर जाने के लिए प्रेरित किया अंदर घुस्ते ही उन्हें अजीब आवाजे सुनाई देने लगी और ठंडी हवा का जोका महसूस हुआ गुफा के अंदर एक पुराना तावीज लटका हुआ था आत्माओ का खेल, रात गहरी होने लगी और अचानक गुफा में अदरिश्य परचाईयां दिखने लगी ये परचाईयां उन आत्माओ की थी, जिनकी कहानियां गाव में प्रचलित थी आत्माओ ने राज और उसके दोस्तों को चेतावनी दी किवे तुरंत वहां से चले जाएं लेकिन राज ने आत्माओ की चेतावनी को नजरंदाज करते हुए कहा मैं यहां तुम्हारे रहेस्य को सुझाने आया हूँ आत्माओ की कहानी आत्माओं ने राज को अपनी दुख भरी कहानी सुनाई. उन्होंने बताया कि वे एक पुराने राजवंश के लोग थे, जिन्हें एक शड्यंत्र के तहत मार दिया गया था. उनकी आत्माओं अब भी न्याय की प्रतीक्षा कर रही थी. राज ने आत्माओं से वादा किया क वह उनकी मदद करेगा और उन्हें न्याय दिलाएगा. तावीज का रहैस्य. राज ने आत्माओं की बात मानी और गुफा में छिपे तावीज का उप्योग करने का सोचा. तावीज को छूते ही राज को एक रहस्यमई शक्ती का अनुभव हुआ. उसने तावीज के माध् शांती से जा सकेंगी. राज ने गाउव वालों को आत्माओं की सच्चाए बताए और उनके दुखों को दूर किया. गाउव की शांती, आत्माओं की मुक्ती के बाद गाउव में शांती लोटाए. अब कोई भी गुफा में जाने से नहीं डरता था. राज के साहस और सू जो पाठकों को अंतक बांधे रखती है.